Hello everyone, AMU eleventh entrance 2022 की Firm List 2 आ चुकी है स्टूडेंट्स। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि Firm List 2 में कितनी वेटिंग क्लियर हुई है, ठीक है। और Firm List 1 में कितनी वेटिंग क्लियर हुई थी मैंने कैटेगरी वाइज बता दिया था। सीए में कितनी वेटिंग क्लियर हुई थी, जनरल में, ओबीसी में, सारी कैटेगरीज का मैंने बता दिया था, आर्ट्स का भी और फिर Science का भी, ठीक है। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जा करके देख सकते हैं कि Firm List 1 में कितनी वेटिंग क्लियर हुई थी। और आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि Firm List 2 में कितनी वेटिंग क्लियर हुई है। उसके पहले ये बात कर लेते हैं स्टूडेंट कि जिनका नाम आया Firm List 2 में उनको पेमेंट कब तक करना होगा, वो आप यहाँ पे डेट देख सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पे दिया होगा जो Counselling शेड्यूल है और सेकेंड राउंड की, वो आप देख सकते हैं। जो पेमेंट की लास्ट डेट है वो आज लास्ट डेट है, यानी कि नाइन्थ अक्टूबर तक उनको टाइम दिया गया था और 10 अक्टूबर ग्रेस पीरियड विद फाइन। अगर, अगर किसी ने नहीं किया है तो वो आज कर सकता है, विद फाइन के साथ वो पेमेंट कर सकता है, ठीक है। उसके बाद उसको मौका नहीं मिलेगा। पेमेंट कैसे करना है इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर के देख सकते हैं कि कैसे पेमेंट करना है, ठीक है स्टूडेंट। अब बात कर लेते हैं कि Firm List 2 में कितनी वेटिंग क्लियर हुई है और Firm List 3 में कोई चांस है कि नहीं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कि Firm List 2 में, तो बॉयज़ कैटेगरी में अगर हम बात करें तो बॉयज़ कैटेगरी में जनरल में 93 वेटिंग क्लियर हुई है, ठीक है। और स्टूडेंट्स इस बार और वेटिंग क्लियर हो सकती थी, लेकिन ऐसा हुआ है कि सेकेंड राउंड में बहुत सारे स्टूडेंट सेलेक्टेड थे जो फर्स्ट राउंड में नहीं आए थे, सेकंड राउंड में आ गए। फॉर एग्जांपल 302 शायद सेलेक्टेड है और भी बहुत सारे सेलेक्टेड स्टूडेंट हैं जो Firm List 1 में नहीं आए थे, यानी कि फर्स्ट राउंड में नहीं आए थे, सेकंड राउंड में आकर के उन्होंने Counselling की, इसलिए उनको मिल गया, ठीक है। तो इसीलिए और कम वेटिंग क्लियर हुई है, अदरवाइज और ज़्यादा वेटिंग क्लियर हो जाती अगर वो, अगर ऐसा नहीं होता तो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं किसी को फ़ायदा है तो किसी को नुकसान है, ठीक है। और फॉर एग्जांपल हो सकता है वो किसी प्रॉब्लम की वजह से फर्स्ट राउंड ना अटेंड कर पाए हो, ठीक है, और या फिर इसलिए सेकंड राउंड में आ गए, तो ये भी अच्छी बात है कि जो सेकंड राउंड में मौका दिया गया है, ठीक है, वो सेलेक्टेड स्टूडेंट थे। पिछली बार भी बहुत ऐसा, ऐसी, ऐसा हुआ था कि फर्स्ट राउंड में जो है वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाए थे, तो सेकंड राउंड में उनके पास कोई चांस ही नहीं था एडमिशन लेने का, ठीक है। तो ये अच्छी बात थी जो एक बार उनको दोबारा मौका मिला, ठीक है। तो अब अगर हम बात करें कि Science कैटेगरी में, Science में बॉयज़ में 93 जनरल वेटिंग क्लियर हुई है और गर्ल्स में अगर हम बात करें तो 80 वेटिंग क्लियर हुई है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ये पूछ रहे होंगे कि थर्ड Firm List में और वेटिंग क्लियर हो सकती है क्या, तो बहुत ही कम चांस है, मतलब बहुत ही कम चांस है। इवन अगर हम कहें तो हो सकता है एक दो लोगों का नाम आ जाए, फॉर एग्जांपल 93 वेटिंग है तो हो सकता है 94 95 आ जाए, अदरवाइज फिर और कोई चांस नहीं रहेगा, ठीक है। इसी तरीके से सी ए सी सारी कैटेगरीज में एक दो रैंक तक और जाने का चांस रहेगा थर्ड Firm List में, इससे ज़्यादा और जाने का चांस नहीं रहेगा। हो सकता है हंड्रेड, हंड्रेड वेटिंग तक भी जा सकता है, फॉर एग्जाम्पल एक दो ने छोड़ा सीट, ठीक है, और हो सकता है 94 वेटिंग वाला, 95 वेटिंग वाला, 96 वेटिंग वाला, हो सकता है उसने Counselling ही ना किया हो, ठीक है। तो जो भी 100 के आसपास Counselling आपको करते रहना है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि Counselling आपको नहीं करना, थर्ड राउंड की Counselling करना है और थर्ड Firm List का वेट भी करना है सारे लोगों को, क्योंकि Firm List के लिए तो कुछ करना नहीं होता, बस आपको एक बार प्रोसीड करके और आपको सबमिट कर देना होता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, और अगर आप ये देखना चाहते हैं कि कैटेगरीज में कितनी वेटिंग क्लियर हुई है फर्स्ट लिस्ट में, तो वो उसका वीड-, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जा कर के देख सकते हैं। लेकिन इस लिस्ट में मैं कैटेगरी वाइज नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैंने पहले ही बता दिया था कि एक दो कैटेगरी में और ज़्यादा क्लियर हो सकती है। तो फर्स्ट लिस्ट से आप आइडिया लगा सकते हैं, एक दो कैटेगरीज में और जा कर के चेक कर सकते हैं। Okay students, thank you.